Hello friends, how are you? In our last class we started to discuss about the wildlife. We discussed about wildlife, that means the flora and fauna found in the nature is known as wildlife. Particularly अगर अपन बोले wildlife का मतलब क्या मानते हैं अपन, जनरली तो वाइल्ड लाइफ अपन एनिमल से लेते हैं कि जो नेचुरल हैबिटेट में जो पाए जाने वाले जो एनिमल्स हैं उनके लिए। लेकिन अगर अपन ब्रॉड लेवल में बात करें तो वाइल्ड लाइफ का मतलब जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल्स हो, जो कि नेचर में पाए जाते हैं यानी कि नेचुरल हैबिटेट में होते हैं, उन सभी को अपन वाइल्ड लाइफ की कैटेगरी के अंदर कंसिडर करते हैं। ओके, इंडिया के पर्टिकुलर रेस्पेक्ट में अपन ने बात की तो इंडिया जो है वो एक मेगा बायोडाइवर्सिटी कंट्री के कंसिडरेशन में लिया जाता है, क्योंकि यहाँ पर two point four percent land of the world, उस पर eight point one percent of the species जो एनिमल्स की जो है वो पाई जाती है, मतलब बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है eight point one percent. Okay, and after that we started to discuss about the reasons of the deforest, reasons of the destruction of wildlife, जिसमें अपन ने नेचुरल हैबिटेट का डिस्ट्रॉय होना, पॉपुलेशन से बढ़ने वाली जो प्रॉब्लम से वाइल्ड लाइफ की इलीगल हंटिंग, उसके बाद पॉल्यूशन, और फिर बाद में जो main man that means human और जो वाइल्ड लाइफ है उनके बीच में होने वाले कॉन्फ्लिक्ट्स, उन सभी को अपन ने कंसिडर किया था। और उसके बाद अपन ने बात की थी आईयूसीएन क्लासिफिकेशन की। IUCN that means International Union for Conservation of Nature. उन्होंने एक बुक जिसको अपन बोलते हैं रेड डाटा बुक, क्या बोला जाता है? रेड डाटा बुक। उन्होंने 1972 के अंदर उन्होंने उसके लिए एक बुक को पब्लिश किया था, रेड डाटा बुक को, जिसमें स्पीसीज को फाइव कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया गया था। That was extinct, endangered, vulnerable, rare and insufficiently known species. Okay, now in today's class I am starting to discuss about the conservation of wildlife in India. India के अंदर वाइल्ड लाइफ का कंजर्वेशन किस तरीके से किया गया है, क्या किया गया है यहाँ पर। अब ये टॉपिक जो है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन, ये अपन लेसन नंबर 19 में पढ़ेंगे, मोर डिटेल में वहाँ आए तो यहाँ पे ब्रीफली उसके अपने ऊपर, उसके ऊपर अपने को बात करनी है। Okay, in India wildlife conservation was under the national forest policy during 1952 to 1972. 1952 से लेकर 1972 तक जो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन है वो नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी के अंतर्गत आता था, यानी कि उसकी कंसिडरेशन में था। ओके, इस टाइम पर 72 के अंदर for the protection of the wildlife in 1972 Wildlife Protection Act was formed. 1972 में वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो है वो बनाया गया था। This act is implanted today with many amendments. यही जो 1972 के अंदर ये जो बनाया गया था एक्ट, वही आज भी लागू है, लेकिन उसमें बहुत सारे अमेंडमेंट्स यानी कि संशोधन या उसमें चेंजेस कर दिए गए हैं as per the time requirement. क्योंकि भाई 1972 का टाइम दूसरा था, आज का टाइम दूसरा है, तो उसी के अकॉर्डिंग जो रिक्वायरमेंट्स जो थी उनके अनुसार उसमें चेंजेस लाते हुए आज भी वही रूल या लॉ एप्लीकेबल है। तो एक तरीके से यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंडिया में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन जो है वो कौन से लॉ के अंतर्गत या कौन से एक्ट के इन एक्ट में कंसिडर किया जाता है, तो that is 1972 Wildlife Protection Act. ये अपने को थोड़ा सा याद रखना है, वन नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे बनता है। ओके, तो 1972 जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसमें इसके बारे में यहाँ पर बात की गई थी। Okay, this act is implanted today with many amendments. In India national parks, wildlife sanctuaries, biosphere reserves etcetera are constructed for wildlife conservation. India के अंदर वाइल्ड लाइफ को कंजर्व करने के लिए सेंचुरीज, बायोस्फीयर और national parks ये सब कंस्ट्रक्ट किए गए हैं। Okay, now let us start to discuss one by one these three structure, that is national park, second is bio, second is sanctuary and third one is biosphere. Okay, now the first one is national park. It is a natural habit, uh, natural area where wildlife and natural habitat are protected along with the environment. ये एक नेचुरल एरिया होता है जिसमें वाइल्ड लाइफ और उसका जो नेचुरल हैबिटेट है, वाइल्ड लाइफ और उसका जो नेचुरल हैबिटेट है उसको उसके एनवायरनमेंट के साथ along with their environment protect किया जाता है। I am again repeating, it is a natural area. जहां पर भी नेशनल पार्क बनाना होता है तो उस पर्टिकुलर पूरे एरिया को, वो जो पूरा एरिया है उस पूरे एरिया को ही एक तरीके से अपन बोल सकते हैं नेशनल पार्क डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो वहां पर जो भी वाइल्ड लाइफ है, जो भी नेचुरल हैबिटेट है, वो पूरा प्रोटेक्ट करना, केवल वाइल्ड लाइफ को ही नहीं बल्कि उसका एनवायरनमेंट भी प्रोटेक्ट करना, इसका मेन एम अपन बोल सकते हैं। There is a complete ban of on cattle grazing and other human activities. यहाँ पर ह्यूमन एक्टिविटीज पर पूरी तरह से बैन होता है।
ह्यूमन एक्टिविटीज पर पूरी तरह से यहाँ पर बैन होता है। That means जो एनिमल ग्रेजिंग जो है, कैटल ग्रेजिंग, वो भी अलाउड नहीं होती। तो हंटिंग, प्लांट प्लांट की जो कटिंग है या जो और जो ह्यूमन एक्टिविटीज है उनका तो कंसिडरेशन ही नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर पूरी तरीके से ह्यूमन एक्टिविटीज बैन होती है। Private organisation are also banned to conduct any activity in natural parks. इनमें जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चाहे वो वाइल्ड लाइफ से जुड़े हुए हों, चाहे टूरिज्म से जुड़े हों, किसी से भी जुड़े हुए क्यों ना हो, उनकी एक्टिविटीज पूरी तरह से बैन होती है। Okay, their control and management etcetera is done by central government. इनका जो कंट्रोल और जितना भी वर्किंग है वो सारा सारा किसकी अंतर्गत आएगा? Central government. Okay, some part of the national park can be developed for tourism also. National park के कुछ एरियाज जो हैं उनको टूरिज्म के पर्पज से भी डेवलप किया जाता है। जैसे अपन national parks में जाते हैं, चाहे अपन सरिस्का नेशनल पार्क में जाएं या रणथंभौर नेशनल पार्क में जाएं या जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में जाएं, तो वहां पर अपने को एक पर्टिकुलर, एक पर्टिकुलर एरिया में पर्टिकुलर सीजन में विजिट करने दिया जाता है। आप पूरे ईयर विजिट नहीं कर सकते, पर्टिकुलर सीजन जो है, और पूरे नेशनल पार्क में आप विजिट नहीं कर सकते, अपनी मर्जी से आप विजिट नहीं कर सकते, आपको वहां पर परमिशन लेनी पड़ती है, उसके लिए पर्टिकुलर पे आपको करना होता है। उसके बाद आपको पर्टिकुलर एरिया की विजिट का विजिट होने दी जाती है आपकी, तो आपको पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट यहाँ पर रहती है। Got it? Clear? अब यहाँ पर कुछ national parks के नेम है and this is very important. यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसी न किसी नेशनल पार्क का आपको नेम बोल दिया और उसका स्टेट पूछा गया कि tell me where is the Kaziranga national park, मेरे को बताइए काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ है, या where is the Kaziranga national park is situated, Gir national park situated. तो ये अपने को टेबल जो है वो अच्छी तरह से प्रिपेयर करनी है। Okay, name of the national parks and states. First one is Kaziranga National Park, it is in Assam. Second is Gir National Park, it is situated in Gujarat. Third is Great Himalayan National Park, it is situated in Himachal Pradesh. Bandipur National Park in Karnataka. Satpura National Park, that is Madhya Pradesh.
Satpura, that is Madhya Pradesh. Sundarban national park West Bengal, Ranthambore national park and Keoladeo national park that are in Rajasthan, Corbett national park that is Uttaranchal. Okay, पहले इसका नाम हुआ करता था, जब यूपी, उत्तर प्रदेश और उत्तरांचल एक ही स्टेट थे, तब इसका ये जो पूरा नेशनल पार्क जो था उसका नाम था Jim Corbett national park, Jim Corbett national park. फिर डिवीजन होने से दो पोर्शंस बन गए, कार्बेट वाला जो उत्तराखंड, उत्तरांचल या उत्तराखंड जिसको अपन बोलते हैं, वहां पर जो है उसको अपन कार्बेट नेशनल पार्क बोलते हैं। ओके, तो ध्यान रखना इसको ही जिम कार्बेट बोला जाता है अगर कोई टीचर पर्टिकुलरली थोड़ा सा ये ऐसे ट्रिक डाले तो। Okay, second is sanctuary. Second one is sanctuary. These are also protected areas where wildlife hunting is completely banned. ये भी एक तरीके से प्रोटेक्टेड एरियाज हैं जहां पर वाइल्ड लाइफ, वाइल्ड लाइफ जो हंटिंग है वो कंप्लीटली बेन होती है। These areas are mainly concerned with the conservation of wildlife. ये एरियाज जो हैं वो mainly conservation of wildlife से कंसिडरेशन, जो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन है उसको ये मेनली इन, टारगेट करते हैं या उस, उसके लिए ये कंसर्न होते हैं। अब ध्यान से समझना, नेशनल पार्क है प्रोटेक्शन से, वहां पर तो क्या है प्रोटेक्शन है और यहां पर कंजर्वेशन है। थोड़ा सा फर्क आ गया, थोड़ा सा इसमें फर्क है। प्रोटेक्शन का मतलब वहां पर उसको किसी भी टाइप की कोई भी प्रॉब्लम से उसका अपन उस सभी चीजों को ध्यान रखते हैं। प्रोटेक्ट करना और कंजर्व करने में थोड़ा फर्क है। प्रोटेक्शन में पूरे तरीके से वहां पर ह्यूमन एक्टिविटीज का बीन है, जबकि यहां पर कुछ लेवल तक ह्यूमन एक्टिविटीज अलाउड है। अभी आगे पढ़ेंगे अपन। In sanctuaries activities of private organisation are allowed which should be creative and should not badly affect wildlife. वो एक्टिविटीज प्राइवेट से, प्राइवेट की जो कि वाइल्ड लाइफ को हार्म ना करें, अफेक्ट ना करती हो और साथ में क्रिएटिव हो। क्रिएटिव का मतलब यहाँ पर वाइल्ड लाइफ के ग्रोथ से रिलेटेड है, ठीक है। तो उन एक्टिविटीज के लिए प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस को अलाउड किया जाता है। अब मेन फर्क अपन डिफरेंस की बात करें नेशनल पार्क और सेंचुरीज में, बहुत से डिफरेंसेस हैं, लेकिन मेन मेन मोटे मोटे तौर पे अपन बात करें, नेशनल पार्क्स की पर्टिकुलर बाउंड्री होती है, मतलब स्टोन वॉल्स या फेंसिंग करके उसे पूरी तरह से ह्यूमन या जो अदर एनिमल्स कोई भी जो आउटसाइडर का एंट्री पूरी तरह से बैन होती है। जबकि सेंचुरीज में इस तरीके से कंप्लीट यानी कि स्टोन वॉल्स या ऐसी कोई स्ट्रक्चर नहीं होती। फर्स्ट डिफरेंस। दूसरा, दूसरा जो अभी अपन ने बात की, national park made for the protection of the wildlife, sanctuaries these are made for the conservation of wildlife. Right. Third, national parks में ह्यूमन एक्टिविटीज, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस या हमारे जैसे जो विजिटर्स हैं, दैट इज कंप्लीटली बैन, उनके ऊपर कंप्लीट बैन होता है। जबकि सेंचुरीज के अंदर इतना ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स फॉलो नहीं होते। ओके, आपको अगर विजिट करनी है नेशनल पार्क की तो आपको पहले परमिशन लेनी होती है। पर्टिकुलर सीजन में परमिशन के साथ ही आपको विजिट करने दिया जाता है, जबकि सेंचुरीज में ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती। These four are the difference between the sanctuaries and national parks. Similarities की अपन बात करें तो फर्स्ट सिमिलरिटी है, दोनों ही वाइल्ड लाइफ के कंजर्वेशन के लिए कंसिडर किए जाते हैं या दोनों ही उसको कंसर्न करते हैं। दोनों ही नेचुरल एरियाज हैं, दोनों ही नेचुरल एरियाज हैं, दोनों ही जो इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं उनको एंड वहाँ पर एनिमल हंटिंग वगैरह और वो सब चीज़ें पूरी तरह से बैंड होती है। ओके, तो ये कुछ सिमिलरिटीज यहाँ पर बनती है। ओके, अब यहाँ पर अपन को कुछ नेशनल पार्क्स सॉरी सेंचुरीज के नाम हैं, उनको अपने को याद रखना। अगेन यहाँ पर जैसे ये क्वेश्चन है, ये एक वन टाइम एग्जाम में पूछा जा चुका है, Manali sanctuary, it is asked in exam. Okay, the some of the sanctuaries of our nation is Nagarjuna Sagar, Andhra Pradesh. Second is Manali sanctuary, Himachal Pradesh. Hazaribagh Prani Vihar, Hazaribagh Prani Vihar Bihar. Nal Sarovar Prani Vihar Gujarat. अब यहाँ पर ध्यान देना बेटा, अपनी बुक के अंदर जो इंग्लिश मीडियम की जो बुक है उसमें एक मिस्टेक है, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम की बुक में एक डिफरेंस है। यहाँ पर नाल सरोवर जो है वो उन्होंने उत्तर प्रदेश लिखा हुआ है, वह क्या है, वहाँ पर एक हिंदी मीडियम की बुक जो मेन जो बुक है जिसको यहाँ पर ट्रांसलेशन किया जाता है, तो नाल सरोवर प्राणी विहार के बाद एक लाइन थी जिसमें ये गुजरात और चंद्रप्रभा प्राणी विहार ये वर्ड्स थे, वो टाइपिंग नहीं हुई, तो सीधा सीधा ये नाल सरोवर प्राणी विहार किसके आगे चिपक गया, उत्तर प्रदेश के। तो ध्यान रखना अपनी बुक में ये थोड़ी सी मिस्टेक है, Nal Sarovar Prani Vihar in Gujarat and Chandraprabha Prani Vihar that is in Uttar Pradesh. Kedarnath Prani Vihar in Uttaranchal. तो ये बोर्ड के अंदर ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, where is the Manali sanctuary is situated. Manali sanctuary जो है वो कहां पर सिचुएटेड थी। ओके, अब यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, wildlife sanctuaries of Rajasthan and the wild animals. Rajasthan में जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं उनके नाम और वहां पर पाए जाने वाले जो एनिमल्स हैं उनके बारे में। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपने एग्जाम के लिए है। Okay, now first one is Sariska. It is situated in Alwar. Here it is mainly concern with the deer and godown. हिरण और जो गोडावन बर्ड है उसको कंसिडर ये करता है। Second is Darra in Kota. It is for panther. Mainly किसको कंसिडर करता है ये? पैंथर को। Third Mount Abu Sirohi, that is wild cock, जो जंगली मुर्गा है उसको कंसिडर करता है। ताल छापर चूरू, ताल छापर कहां पर है? चूरू में, that is black dear, जो काली हिरण है उनको कंसिडर करता है। Jawahar Sagar Kota, Jawahar Sagar that is also in Kota. It is consider alligators, जो घड़ियाल हैं। क्रोकोडाइल और एलिगेटर में फर्क है। क्रोकोडाइल वो चौड़ा सा मुंह, ब्रॉड, ब्रॉड माउथ, बड़ी बॉडी स्ट्रक्चर। एलिगेटर की अपन बात करें तो बॉडी काफ़ी एक तरीके से थोड़ी सी स्ट्रीमलाइंड है और जो मुंह है उसका थोड़ा लंबा सा रहता है, तो that is alligator. Sita Mata that is Pratapgarh, flying squirrel, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखने वाली चीज़ है। ये पूछा जाता है कि फ्लाइंग स्क्वायरल कौन से सेंचुरी में पाई जाती है, तो that is Sita Mata. Okay, Kela Devi. अब एक और इंटरेस्टिंग है, ध्यान देखना। एक तो अभी अपन ने नेशनल पार्क में पढ़ा था केवला देवी, केवला देवी, हालांकि वो केवला देव है लेकिन अपनी बुक के अकॉर्डिंग वो भी देवी बना दिया उन्होंने। केवला देव या केवला देवी नेशनल पार्क वो है भरतपुर में। लेसन नंबर 18 में भी अपन ने कंसिडर किया हुआ है Bharatpur, Keoladeo national park Bharatpur for bird sanctuary, याद होगा बर्ड सेंचुरी, बर्ड कंजर्वेशन के लिए डॉक्टर सलीम अली। ओके, और ये है केला देवी, तो ध्यान रखना कहीं केवला देव को और केला देवी को एक कर डालो। It is situated in Karauli, ये कहां पर है? करौली में। और किसके लिए? That is beer, जो भालू हैं उनको कंसिडर करता है। Okay, I am again repeating, केवला देव या केवला देव वो तो है नेशनल पार्क और जो सिचुएटेड है भरतपुर में, ओके। और ये है Kela Devi which is situated in Karauli and for for bear, okay. Next is Nahargarh, it is situated in Jaipur. ये कहां पर है? जयपुर में, और particularly for the panther and jackal. अपने बुक में यहाँ पर गलत आया हुआ फॉक्स, फॉक्स का मतलब तो लोमड़ी होता है, जबकि वहां पर सियार है, सियार को इंग्लिश में जैकाल बोला जाता है, तो थोड़ा सा ध्यान दे लेना, ओके। नेक्स्ट आता है biosphere रिजर्व। अगर अपन तीनों को कंपेयर करें, नेशनल पार्क, सेंचुरीज और biosphere रिजर्व, तो biosphere रिजर्व जो है वो सबसे बड़ी स्ट्रक्चर है। इसके अंदर बहुत कई बायोस्फीयर्स के अंदर नेशनल पार्क और sanctuaries भी शामिल होती हैं, दो तीन नेशनल पार्क्स और sanctuaries उसमें कंसिडर हो जाती है। कोई फिक्स बाउंड्री नहीं है, सर्टेन बाउंड्री नहीं है। नेचुरल बाउंड्रीज को कंसिडर यहाँ पर किया जाता है कि भाई उस माउंटेन रेंज से लेकर उस रिवर तक का, या उस माउंटेन रेंज से लेकर उस माउंटेन रेंज के बीच का ये इलाका, इस ने, ये नेशनल पार्क, ये बायोस्फीयर है। तो यहाँ पर कोई सर्टेन या फिक्स बाउंड्रीज यहाँ पर नहीं है, तो ध्यान रखना। अच्छा, बायोस्फीयर का मेन जो पर्पज होता है वो होता है scientific study of wild life. उन दोनों का था, पहले वाले का था प्रोटेक्शन, sanctuaries का था कंजर्वेशन, इनका है scientific studies. Okay, clear? There are the, these are the national, uh, natural areas which have been silent area for silent, uh, for scientific study of wildlife. Biosphere जो है वो नेचुरल एरियाज हैं जिन जो एक तरीके से साइलेंट है, मतलब यहाँ पर ह्यूमन एक्टिविटीज इतनी ज़्यादा अलाउड नहीं होती। ह्यूमन एक्टिविटीज़ का मतलब यहाँ पर रहने से मतलब नहीं है, यहाँ पर ह्यूमन एक्टिविटीज़ का मतलब है कि कोई इंडस्ट्रीज सेटअप कर दी गई है, या कोई बहुत बड़ा मेगा प्लांट बना दिया, या रोड लाइंस या रेलवे लाइंस स्टेशन बना दिया, एयरपोर्ट बना दिया, ऐसा नहीं होना, ऐसा नहीं होता। साइलेंट है ह्यूमन एक्टिविटीज से। बाकी तो यहाँ पर बहुत सारे बहुत बड़े इलाके होते हैं नेशनल बायोस्फीयर्स के, तो उसमें गांव वगैरह तो होते हैं, लेकिन मतलब उस तरीके के जो डिस्ट्रक्टिव नेचर जो है ह्यूमन एक्टिविटीज़ की, वो यहाँ पर साइलेंट है। For scientific studies of wild life, wild life की जो साइंटिफिक स्टडीज हैं उनके लिए। Okay, these are larger than national parks. जो बायोस्फीयर्स हैं वो क्या हैं, नेशनल पार्क्स के मुकाबले लार्जर होते हैं sanctuaries के मुकाबले, and consist terrestrial, marine and coastal ecosystem. इसमें बहुत सारे इकोसिस्टम शामिल हो जाते हैं।
टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं, मैराइन भी हो सकते हैं, कोस्टल भी हो सकते हैं, या टेरेस्ट्रियल मैराइन, टेरेस्ट्रियल कोस्टल, वो डिपेंड करता है कितनी बड़ी साइज है इसकी। Biosphere reserves include conservation as well as sustainable use of wildlife. Biosphere जो है वो कंजर्वेशन, उसके अलावा उसका जो यूज है सस्टेनेबल यूज, उन दोनों को उन दोनों को एक तरीके से इंक्लूड करता है या दोनों चीजें इसमें शामिल होती हैं। तो यहाँ पर बायोस्फीयर को, biosphere रिजर्व जो है उनका पर्पस कंजर्वेशन के अलावा उनका सस्टेनेबल यूज भी है। Okay, at present there are six nine nine, there are six nine nine biosphere reserves in 128 countries. जो वर्ल्ड की 128 कंट्रीज हैं उनमें six nine nine, six, sorry, six six nine biosphere reserves बनाए गए हैं। इंडिया हैज 18 बायोस्फीयर, जिनमें से इंडिया में कितने हैं? 18 बायोस्फीयर हैं। ओके, अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The first national Indian biosphere was Nilgiri biosphere which formed in 1986। India का जो सबसे फर्स्ट biosphere रिजर्व जो बनाया गया था वो था नीलगिरी बायोस्फीयर। कौन सा था? नीलगिरी बायोस्फीयर, जो कि 1986 के अंदर क्रिएट किया गया था। Got it? Understand और not? Now अब यहाँ पर कुछ नेम है जो अपने को याद रखने पड़ेंगे, क्योंकि वैसी बात यहाँ पर वन नंबर का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पर्टिकुलर बायोस्फीयर का आपको नेम दे दिया और उसका पूछा रीजन या एरिया आपसे पूछ लिया गया। फर्स्ट वन है great Nicobar. Great Nicobar region या स्टेट जो इसमें शामिल, आप ध्यान देना, एक कई एक स्टेट है, कई दो तीन स्टेट्स में है। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, जो अंडमान और निकोबार जो आइलैंड्स हैं वहां पर ये सिचुएटेड है। सेकंड है काजीरंगा और मानस। अब देखो आसाम में दो हैं बायोस्फीयर्स, एक तो है काजीरंगा और सेकंड है मानस, और ये कहां पर है? That is in Assam. Third is Nilgiri biosphere, जो अभी अपन ने बात की थी, it is situated in the Karnataka and Kerala, दोनों स्टेट के अंदर ये कंसिडर किया गया है, दोनों स्टेट्स में आता है। फोर्थ है नंदा देवी, फोर्थ आता है Nanda Devi, that is in Uttar Pradesh. Fifth है Sundarban, that is in West Bengal. Sixth है Kanha, that is in Madhya Pradesh. Seventh है Thar, that is in Rajasthan. Okay, अब ध्यान से रखना, ये, ये और ये national parks में भी ये नाम है। काजीरंगा नेशनल पार्क भी है, सुंदरबन, आज सुंदरबन, हाँ सुंदरबन नेशनल पार्क भी था, और जो कान्हा अपन ने पढ़ा नहीं, कान्हा जो है वो भी एक नेशनल पार्क भी है। ओके, तो पर्टिकुलर इनका एरिया जो है वो तो नेशनल, नेशनल पार्क में डिक्लेयर किया हुआ है, और बाकी जो पूरा बड़ा एरिया है that is is biosphere, वो क्या माना हुआ है यहाँ पर? Biosphere. Got it? Now After discussing the second natural resource that was wildlife, I am starting the third one that is water conservation and management. Water conservation और उसका मैनेजमेंट। एक लाइन बोली जाती है वाटर इज लाइफ, जल ही जीवन है। जित without life, without water we can not consider our life. So water जो है वो एक तरीके से अपन बोल सकते हैं जल ही जीवन है। Water is the one of the most important natural resource. Water जो है वो हमारे लिए one of the most important natural resource, हमारे लिए एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्स में कंसिडर किया जाता है। The two third area of the earth surface is submerged in water. Earth surface का जो टू अपॉन थर्ड एरिया जो है, टू अपॉन थर्ड एरिया जो है अर्थ सरफेस का, वो वाटर के अंदर सबमर्ज्ड है, पानी के अंदर डूबा हुआ है। You know that approximately 67% of the land, uh, so of the earth surface is covered with the water. So two third, that means approximately 67 या 70% अपन बोल सकते हैं, कुछ भी अपन डाटा यूज कर सकते हैं generally. Okay, out of this 97.5% of the total water is saline found in ocean, sea and salty lakes. यहाँ पर अर्थ पर जो वाटर अवेलेबल है उस वाटर का 97.5% जो है टोटल वाटर का वो सलाइन है, जो कि ओशियंस में या सी में और जो साल्टी लेक्स हैं उनके अंदर पाया जाता है। एंड यूजलेस फॉर अस, हमारे लिए यूजलेस है। That means हमारी जो डेली लाइफ की एक्टिविटीज़ हैं, ड्रिंकिंग है, बाथिंग है, वॉशिंग है, उनमें अपन इसका यूज नहीं कर सकते। Only 2.5% is fresh water. 2.5% जो है जो सलाइन नहीं है, जिसको अपन क्या बोलते हैं फ्रेश वाटर, वही हम यूज कर सकते हैं। अच्छा, अब इसमें भी बड़ी प्रॉब्लम है, which is found in the form of the ice, liquid and water vapour, जो कि आइस की फॉर्म में, लिक्विड की या वाटर वेपर ह्यूमिडिटी जिसको अपन बोलते हैं उसकी फॉर्म में पाया जाता है। तो जो हमारे लिए अवेलेबल जो है यूजेबल जो फॉर्म है दैट इज लिक्विड स्टेट। अब हम क्या यूज करते हैं लिक्विड स्टेट, और वो भी कौन सी, फ्रेश वाटर की। तो फ्रेश वाटर 2.5% है और उसमें से लिक्विड स्टेट बहुत कम है, मेनली तो आइस की फॉर्म में है, तो लिक्विड स्टेट कम है, इसलिए अपन बोल सकते हैं वाटर जो है वो हमारे पास वेरी वेरी लेस अवेलेबल है। So it can say that usable water is very very less, जो हमारे लिए यूजेबल वाटर है वो बहुत ज़्यादा कम है। ओके, अब यहाँ पर वाटर जो पर्टिकुलरली जो प्रॉब्लम्स जो अपन देख रहे हैं कि लगातार वाटर की क्राइसिस अपन देख रहे हैं, उसके रीजंस क्या हैं? Increasing population, pollution of water bodies, over exploitation of the ground water, industrial demand, uncertainty of monsoon, neglecting traditional water resources, agricultural water demand, अब बाकी सब एक्सेट्रा में आ जाते हैं, क्रिएटिंग वाटर क्राइसिस। ये पानी की एक तरीके से जो प्रॉब्लम है, जो समस्या जो अपन बोल रहे हैं कमी की, वो क्रिएट कर रहे हैं। तो ये कुछ रीजंस हैं। अब यहाँ पर बेटा ये बिल्कुल वैसा ही टॉपिक है जिसको अपन च्युइंगम बना सकते हैं। एज पर द रिक्वायरमेंट हम इसको एक्सप्लोर पूरा पूरा अपन एक्सप्लेनेशन के अंदर इसको पूरा एक्सप्लोर कर सकते हैं और शॉर्ट फॉर्म में भी अपन इसको कंसिडर कर सकते हैं। तो ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है, as per the question weightage हम इसका आंसर डिसाइड कर सकते हैं। ओके, अब कौन-कौन से रीजंस हैं जो क्राइसिस क्रिएट कर रहे हैं? पॉपुलेशन का बढ़ना, पॉल्यूशन, वाटर बॉडीज में जो पॉल्यूशन किया जा रहा है, ग्राउंड वाटर लेवल का जो एक्सप्लोइटेशन जो किया जा रहा है, उसके अलावा इंडस्ट्रियल डिमांड, इंडस्ट्रीज की जो डिमांड है लगातार। अब आपको एक सिंपल सा डाटा बता देता हूँ, वन किलोग्राम पेपर बनाने के लिए approximately sixty two hundred kilogram water waste होता है। तो आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा कंसिडर। अब मेटल्स की प्रोसेसिंग में और ज़्यादा वेस्टेज है। तो इंडस्ट्रीज की जो डिमांड है, अनसर्टेनिटी ऑफ मानसून, बरसात की अनिश्चितता, कभी बहुत ज़्यादा हो गई, कभी बहुत कम हो गई। नेग्लेक्टिंग ट्रेडिशनल वाटर रिसोर्सेज, जो हमारे पुराने जो परंपरागत जो ट्रेडिशनल वाटर रिसोर्सेज जो थे जिनका हम यूज़ करते थे, उनको हमने नेग्लेक्ट कर दिया। फिर पहले के टाइम में गांव में बावड़ी हुआ करते थे, कुएं हुआ करते थे, आज के टाइम तो बोरिंग है, हेड, हेड पंप तो हम भूल ही चुके हैं। तो हम जो ट्रेडिशनल वाटर रिसोर्सेज को उनको नेग्लेक्ट कर दिया, that is also a reason. इस ये कुछ प्रॉब्लम, ये कुछ रीजंस हैं जो कि वाटर क्राइसिस क्रिएट कर रहे हैं। Problem of the water deficiency has created tension at national and international levels. जो वाटर की जो क्राइसिस है, प्रॉब्लम जो है वाटर डेफिशिएंसी की, उसने नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर दी हैं। आप लोग देखा भी होगा, जब भी कोई भी अपन जैसे पर्टिकुलर एग्जांपल ही ले लें, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जैसे ही कोई भी कॉन्फ्लिक्ट होता है तो सीधे सीधी एक ही डिमांड होती है कि जो सिंधु रिवर है, इंडस रिवर, उसका पानी जो पाकिस्तान को जाता है बोलो बंद करो। अभी आपको याद होगा वो उरी वाले टाइम पर अटैक जब हुआ था तो उस टाइम जब काफ़ी ज़्यादा टेंशन थी। इसी तरह से हम यानी कि अपन और जो चाइना है, इंडिया और चाइना, वो ब्रह्मपुत्र रिवर के लिए काफ़ी ज़्यादा उनमें आपस में एक तरीके से अपन बोल सकते हैं काफ़ी ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट सिचुएशंस रहती हैं। ऐसे ही इंडिया और बांग्लादेश के बीच में तीस्ता रिवर जो गंगा की एक ब्रांच है, उसके लिए काफ़ी ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएटेड रहते हैं। इसी तरह से नेपाल और इंडिया है, जिसमें रिवर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा मनमुटाव या काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से डिस्प्यूट यहाँ पर रहते हैं। इवन स्टेट्स के बीच में भी है, चाहे आप राजस्थान पंजाब ले लें, चाहे हरियाणा राजस्थान ले लें, चाहे पंजाब हरियाणा ले लें, चाहे दिल्ली हरियाणा ले लें, चाहे यूपी और बिहार ले लें, या उधर साउथ में अपन चलें तो जो कर्नाटका और जो आंध्र प्रदेश है उनके बीच में कावेरी रिवर, या गुजरात महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के बीच में नर्मदा रिवर, या राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच में चंबल रिवर, या फिर गुजरात और राजस्थान में नर्मदा और जो माही साबरमती है, इनके लिए आप लोग अखबार में बहुत बार पढ़े होंगे कि इनमें विवाद हुआ, जल विवाद हुआ, जल विवाद मतलब वाटर जो प्रॉब्लम्स हैं। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, नेशनल लेवल हो चाहे इंटरनेशनल लेवल हो। So water conservation and management is too important, is so important. इसलिए वाटर का मैनेजमेंट करना और उसका कंजर्वेशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, that is very very important question which generally ask in our exams. What are the three principles of water conservation and management? Water conservation और मैनेजमेंट के थ्री प्रिंसिपल्स क्या हैं? थ्री प्रिंसिपल्स क्या हैं? तो सबसे पहला प्रिंसिपल है मेंटेन अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर। जो वाटर की अवेलेबिलिटी है उसे बनाए रखना, लोगों को वाटर अवेलेबल रही। सेकंड आता है protecting water from pollution, water को पॉल्यूशन, पॉल्यूट होने से बचाना। थर्ड आता है cleaning and recycling of the contaminated और पॉल्यूटेड वाटर, और जो वाटर पॉल्यूटेड हो गया या कंटामिनेटेड हो गया उसका रिसाइकलिंग और उसकी क्लीनिंग करके उसे वापस से यूज करना, क्लीनिंग करके उसे वापस से यूज करना। ओके, तो these three are the main principles of water conservation and management. Okay, तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर आता है। ओके, स्टेप्स और ways of water conservation and management we will discuss in next class. Okay, hope you like it. Thank you.